YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
वहीं हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला पहुँचे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद मंगलवार को चर्चित माल रोड पर आम नागरिक की तरह परिवार के साथ बाजार में घूमते नजर आए। इस दौरान उन्होंने अपने पोते पोती के लिए एक बुक स्टॉल से कुछ किताबें खरीदी। बाद में राष्ट्रपति एक कैफेटेरिया में पहुँचे। यहाँ परिवार के साथ कॉफी पीने के बाद उन्होंने क्रेडिट कार्ड से भुगतान भी किया। आपको बता दें कि राष्ट्रपति कोविंद हिमाचल प्रदेश के दौरे पर हैं। मंगलवार को वो परिवार के साथ माल रोड पर घूमने निकले थे। माल रोड से किताबों की खरीदारी का एक वीडियो राष्ट्रपति ने Twitter पर साझा करते हुए लिखा है, अपने पोते पोती को शिमला में एक किताबों की दुकान में लेकर गया। गर्मी की छुट्टियों में उनके पढ़ने के लिए किताबें खरीदी। हमारे देश में डिजिटल पेमेंट को अपनाने में हो रही बढ़ोतरी को देखते हुए खुशी हुई। एक अन्य ट्वीट में प्रदेश की तारीफ करते हुए राष्ट्रपति ने लिखा है, मुझे बताया गया है कि राज्य में भूतपूर्व सैनिकों की संख्या एक लाख दस हजार से भी ज्यादा है और इसलिए हिमाचल प्रदेश को देवभूमि के साथ साथ वीरभूमि कहना उपयुक्त प्रतीत होता है। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद बीते दिन हिमाचल में शिमला में माल रोड पर आम नागरिकों की तरह घूमते हुए नजर आई। तस्वीरें आप देख रहे हैं। एक बुक स्टॉल पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद पहुँचे। इस दौरान उन्होंने अपने पोते पोती के लिए बुक्स खरीदी और इसके साथ ही उन्होंने अपने क्रेडिट कार्ड से उसका पेमेंट का भुगतान भी किया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने Twitter के माध्यम से एक वीडियो ये साझा की, जिस पर उन्होंने लिखा कि खुशी हो रही है ये देखते हुए कि किस तरह से डिजिटल पेमेंट को अब एक्सेप्ट किया जा रहा है। ये तस्वीरें आप जो देख रहे हैं ये बीते दिन माल रोड पर राष्ट्रपति के पहुँचने की है, जहाँ पर वो घूमते हुए नजर आए अपने परिवार के साथ। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद पाँच दिन के शिमला दौरे पर हैं। आज उनके इस दौरे का चौथा दिन है और बीते दिन की अगर बात करें तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद परिवार के साथ माल रोड घूमने के लिए निकले और उसी दौरान की तस्वीरें हैं जो आप यहां पर देख भी रहे हैं। इसके साथ ही Twitter पर उन्होंने एक वीडियो भी साझा की, जिसमें राष्ट्रपति ने आ, एक दुकान पर अपने पोते पोती के लिए किताब खरीदने जाते हुए नजर आए और साथ ही यहां उन्होंने अपने क्रेडिट कार्ड से उसका पेमेंट भी किया। इसके साथ ही राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने Twitter के जरिए हिमाचल प्रदेश की भी तारीफ की और कहा कि देवभूमि हिमाचल प्रदेश जो है वीरभूमि भी इसे कहा जाता है। इसे वीरभूमि कहना उपयुक्त होगा क्योंकि इस प्रदेश में एक लाख से भी ज्यादा भूतपूर्व सैनिक हैं।